Hello guys, this is Karan, welcome back again my new video. तो गाइस कैसे हो आप लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस कभी-कभी हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर होता जरूर आता है, क्या हम एक अकाउंट से ज़्यादा अकाउंट्स ओपन करवा सकते हैं, चाहे वो saving account हो, चाहे वो सैलरी अकाउंट हो, चाहे वो करंट अकाउंट हो। तो हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर होता है कि हम अगर एक अकाउंट से ज़्यादा सेविंग अकाउंट्स को ओपन करवाएंगे तो क्या हमारे सिबिल स्कोर पे कोई इफेक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, या फिर कोई आरबीआई की तरफ से कोई ऐसी गाइडलाइन सेट की गई है या कोई लिमिट सेट की गई है कि हम इससे एक से ज़्यादा या दो से ज़्यादा अकाउंट को ओपन नहीं करवा सकते हैं। तो आज हम इस इन्हीं क्वेश्चंस के बारे में इस वीडियो में जानेंगे प्रॉपर तरीके से कि क्या अगर आप एक अकाउंट से ज़्यादा अकाउंट्स को हैंडल कर रहे हैं तो आपको कोई उसमें प्रॉब्लम हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार है तो इस चैनल को subscribe कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी आपको कोई वीडियो अपलोड हो आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहे। तो गाइस यहाँ पे पहले बात कर लेते हैं कि क्या एक व्यक्ति जो एक कस्टमर है कितने saving account ओपन करवा सकता है। तो गाइस यहाँ पे आरबीआई की तरफ से ऐसी भी ऐसी कोई लिमिट सेट नहीं की गई है कि एक पर्सन कितने saving account ओपन करवा सकता है, चाहे वो एक से दो अकाउंट को ओपन करवाए, चाहे दो से ज़्यादा अकाउंट्स को ओपन करवाए। ऐसी कोई भी आरबीआई की तरफ से गाइडलाइन नहीं है, कोई लिमिट सेट नहीं की गई है। अब बात करते हैं कि क्या हम दो से ज़्यादा अकाउंट्स को अगर रखते हैं तो हमारे सिबिल स्कोर पे क्या कोई इफेक्ट पड़ता है नहीं। तो गाइस यहाँ पे ऐसा कोई भी इफेक्ट आपके सिबिल स्कोर पे नहीं पड़ता है अकाउंट्स को लेके। बट यहाँ पे अगर आप एक से ज़्यादा अकाउंट्स को एक्टिव रखते हैं और उनके जो अकाउंट्स ओपन करते टाइम जो नियम कायदे थे और कानून रहते हैं, अगर आप उसके टर्म्स एंड कंडीशन को फुलअप नहीं करते हैं तो आपको यहाँ पे काफ़ी चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं, जिसकी वजह से आपका अकाउंट नेगेटिव भी जा सकता है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए आप अपने saving account को उतना ही ओपन करवाएं जितने आपको ज़रूरत है। यहाँ पे आपको हर बैंक में अकाउंट ओपन करवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर बैंक का एक अलग कायदा नियम रहता है अकाउंट्स को एक्टिव करने के लिए। किसी अकाउंट में कुछ ज़्यादा पैसे मेंटेन रखने पड़ते हैं तो किसी अकाउंट में कुछ ज़्यादा कम पैसे मेंटेन रखने पड़ते हैं। तो वहाँ पे आपको जब अकाउंट में से डेबिट कार्ड, एटीएम, चेकबुक या क्रेडिट कार्ड के चार्जेस कट किए जाते हैं तो आपके अकाउंट में से काफ़ी मेंटेनेंस चार्जेस भी कटते हैं, जिसकी वजह से आपका अकाउंट है जो नेगेटिव में चला जाता है और आपको काफ़ी मुश्किलें देखने को मिल सकती हैं। क्योंकि जब जब आपका अकाउंट नेगेटिव में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप उन अकाउंट को अपने बैंक के नज़दीकी बैंक में जाके क्लोज़ करवा सकते हैं। बहुत ही इजी प्रोसेस होता है। एक आपको वहाँ पे डीलिंग फॉर्म दिया जाता है जिससे आपको अकाउंट को क्लोज़ कर दिया जाता है। तो गाइस अगर हम बात करें, अगर आप अपने अकाउंट्स में जिस अकाउंट में आपको क्रेडिट कार्ड मिला हुआ है आप उस अकाउंट को क्लोज नहीं करवा सकते हैं, तो उसमें भी गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है। आप अपने क्रेडिट कार्ड को अपने अकाउंट से डी लिंक करके उस अकाउंट को क्लोज कर सकते हैं और अपने जो नया अकाउंट आप एक अकाउंट यूज़ कर रहे हैं वहाँ से आप उसकी पेमेंट कर सकते हैं। तो अभी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़्यादा अकाउंट्स को एक्टिव रखते हैं तो आपको अपने अकाउंट को, अपने बैलेंस को मेंटेन रखना है।
तभी अकाउंट को एक्टिव रखें। अगर आपका अकाउंट कोई भी यूजफुल नहीं है तो उस अकाउंट को आप क्लोज करवा दें। मैं आपको गाइस यहाँ पे अपना जो कंक्लूजन है वो बता देता हूँ। अगर आपके यूजर्स में नहीं है अकाउंट तो आप अकाउंट्स को क्लोज करवा दिए और आपके अकाउंट्स के साथ आपके सिबिल पे कोई भी ऐसा इफेक्ट नहीं पड़ता है। बट आने वाले टाइम में क्या पता ये आरबीआई ऐसी कोई गाइडलाइंस एक्टिवेट कर दे जिससे आपको सिबिल पे इफेक्ट पड़ सकता है, तो आप अपने अकाउंट को क्लोज करवा के रखिए जिनको आप यूज़ नहीं करते हैं। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगी होगी और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, take care.